हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BPSC TRE टू के सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर। बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी बेसब्री से जो है सप्लीमेंट्री रिजल्ट का जो है इंतजार कर रहे हैं। बाकी आपका बराबर मार्क्स को लेकर भी जो है वो टेंशन बना हुआ है कि जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट आएगा उसमें जो आपके कट ऑफ या फिर जो आपके मार्क्स हैं वो आपका एक आध दो नंबर आपके मार्क्स नीचे जाएंगे या फिर जो है आपके सिर्फ डेट ऑफ बर्थ तक ही जो है आपका सीमित रहेगा। बाकी बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी जो TRE टू में आप लोग सिलेक्ट हो गए हैं, नीचे वाले पोस्ट पर आप लोग सिलेक्ट हैं और आप लोग को लगता है कि जो आपका ऊपर वाला पोस्ट है उसमें भी आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट बन जाएगा, डेट ऑफ बर्थ या फिर एक आध दो मार्क्स से आप सिलेक्ट नहीं हो पाए हैं, तो आप लोग का यहाँ पर यहाँ पर जो है आपका टेंशन बना हुआ है कि क्या ऐसे कंडीशन में जब आप लोग अपना नीचे वाले पोस्ट पे काउंसलिंग वगैरह कराने के बाद ट्रेनिंग करें तो क्या आप लोग को सप्लीमेंट्री रिजल्ट में शामिल किया जाएगा फिर नहीं किया जाएगा, इसको लेकर बात करेंगे। और री अपलोड डॉक्यूमेंट्स को लेकर भी आप लोग का यहाँ पर टेंशन बना हुआ है कि आप लोग किस तरीके से जो है अपना री अपलोड डॉक्यूमेंट जो है वो करेंगे। बाकी इसके अलावा जो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कब से आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट का स्टार्ट होगा और उसमें जो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है उसमें किस चीज़ का आपको ध्यान अभी से रखना है और जो कुछ भी आपका महत्वपूर्ण है इन सभी चीज़ों को लेकर इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में हम यहाँ पर जो है बात करने वाले हैं। बिल्कुल आप यहाँ पर अंत तक जो है जुड़े रहेगा। आप यहाँ पर जो न्यूज़पेपर देखेंगे उसमें यहाँ पर जो आपकी रिक्तियों को लेकर बोला गया है, तो देखिए ये जो आपकी रिक्तियाँ हैं वो आपकी टोटल यहाँ पर रिक्तियाँ हैं जो कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट में चौदह हज़ार सात सौ बासठ टोटल यहाँ पर चौदह हज़ार सात सौ बासठ जो आपकी रिक्तियाँ हैं उस पर यहाँ पर आठ के बाद यहाँ पर आपका बोला गया है, यानी आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस के बाद यहाँ पर आपका पूरक परिणाम यानी जो आपका BPSC TRE टू का सप्लीमेंट्री रिजल्ट है वो यहाँ पर आपका BPSC की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो आपके ऊपर चौदह हज़ार सात सौ बासठ हमने पद दिखाया था तो वो आपके सिर्फ और सिर्फ आपके जो शिक्षा विभाग है उसके लिए जो है आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा, क्योंकि आप सभी लोग को पता है कि जो आपका BPSC TRE टू की वैकेंसी थी उसमें आपका पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की भी वैकेंसी थी और जो आपका अनुसूचित जाति तथा जनजाति कल्याण विभाग है उसके जो विद्यालय है उसकी भी आपकी वैकेंसी थी। लेकिन ये जो आपकी टोटल सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने को लेकर शिक्षा विभाग की तरफ से अनुशंसा BPSC की तरफ से भेजा गया है, तो ये सिर्फ आपके शिक्षा विभाग के जो स्कूल हैं उसका यहाँ पर क्या है कि उस पर आपका चौदह हज़ार सात सौ बासठ पद पर आपका परिणाम जो है जारी किया जाएगा। और ये जो आपका परिणाम है सभी के लिए रहेगा, यानी प्राइमरी के लिए भी रहेगा, सिक्स टू एट के लिए भी रहेगा, नाइन टू टेंथ और इलेवन टू ट्वेल्थ, इन सभी के लिए टोटल आपका चौदह हज़ार चौदह हज़ार सात सौ बासठ टोटल आपके यहाँ पर रिक्तियाँ जो है आपकी रहेंगी। आगे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका वही बोला गया है कि ये जो आपके टोटल यहाँ पर चौदह हज़ार सात सौ बासठ रिक्तियाँ हैं, तो ये वैसी रिक्तियाँ हैं जिसमें यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों का आप सभी लोग को पता है कि उन लोग का दो दो जगह तीन तीन जगह सेलेक्ट हुआ था। तब ऐसे कंडीशन में ये जो आपकी रिक्तियाँ हैं चौदह हज़ार सात सौ बासठ आपकी जो है यहाँ पर आपकी बची हुई हैं, जो कि इसके बाद भी बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी हैं जिनका काउंसलिंग नहीं हो रहा है। बाकी बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी काउंसलिंग कराने के बाद ट्रेनिंग वगैरह जो है वो नहीं गए। बाकी कुछ शिक्षक अभ्यर्थियों को बीआरसी वगैरह मिला, ग्रामीण क्षेत्र के स्कूल में टैग कर दिया गया। तो ऐसे भी बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी जो नौकरी वगैरह वो लोग कुछ ना कुछ शिक्षक अभ्यर्थी वो छोड़ दे रहे हैं। तो वो सब आपकी रिक्तियां नहीं है, बल यहाँ पर बस यहाँ पर जो ऐसे शिक्षक अभ्यर्थी हैं जो एक जगह पर काउंसलिंग जो है वो कराएं, लेकिन उनका BPSC की तरफ से रिजल्ट कई जगह पे जारी, मतलब कई वर्ग में जारी किया गया था। तो ऐसे शिक्षक अभ्यर्थियों की संख्या चौदह हज़ार सात सौ बासठ है, जिसपे BPSC की तरफ से आपका पूरक परिणाम यानी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है वो जारी किया जाएगा। देखिए यहाँ पर आपका जो न्यूज़पेपर है उसमें आपका बोला गया कि कुछ अंक से जो सफल शिक्षक अभ्यर्थी थे आप लोग यहाँ पर वंचित रह गए थे तो यहाँ पर क्या है कि आप लोग को टीआरई टू में यहाँ पर शामिल जो है कर लिया जाएगा। क्योंकि देखिए यहाँ पर टीआरई फ़र्स्ट का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया गया था तो उससे यहाँ पर आपका काफ़ी ज़्यादा अंतर है, क्योंकि टीआरई फ़र्स्ट का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट था उसमें उतनी आपकी रिक्तियाँ नहीं थी। टीआरई टू का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है इसमें आपकी चौदह हज़ार सात सौ बासठ रिक्तियाँ हैं, इतनी मतलब इतनी कम आपकी रिक्तियाँ नहीं, बहुत अच्छी खासी आपकी रिक्तियाँ हैं। तो यदि मान लीजिए आप यहाँ पर जो आपका जनरल वगैरह का आप कट ऑफ वगैरह देखेंगे तो उसमें आप यहाँ पर एक आध दो मार्क्स तक मान सकते हैं। बाकी जो आपका रिजर्व कैटेगरी वाला कट ऑफ होता है और खासतौर पर जो आपका एस सी एस टी इस तरीके से जो आपका कट ऑफ है तो उसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो तीन से चार मार्क्स से ज़्यादा आप लोग यहाँ पर जो है आपका जो कट ऑफ है, जो आपके मार्क्स है वो यहाँ पर आपका नीचे जो है वो जाएगा। और यहाँ पर आगे वहीं आपका डेट दिया गया कि 8 जनवरी के बाद यहाँ पर क्या है कि कभी भी कभी भी BPSC की तरफ से आपका टीआरई टू का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर इसलिए 8 जनवरी 2024 के बाद बोला गया है, क्योंकि यहाँ पर जो आपका एक डेट दिया गया है शिक्षा विभाग की तरफ से प्रेस विज्ञप्ति भी जारी किया गया था कि जो आपका टीआरई टू का जो आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया चल रही है वो आपका आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस को यहाँ पर समाप्त हो जाएगा। हालांकि जो शिक्षा विभाग या फिर अलग अलग जिले हैं उनके तरफ से काउंसलिंग, जैसे उन उस जिले में सीट बचा हुआ है और शिक्षक अभ्यर्थी अभी तक काउंसलिंग नहीं कराने गए तो वो लोग अपना जो जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय होता है वहाँ पर वो लोग एक आध दो डेट देते हैं और फिर वहाँ पर बुलाकर आप लोग का काउंसलिंग यहाँ पर करा लेते हैं। तो इसलिए जो शिक्षा विभाग की तरफ से मेन आपका काउंसलिंग का लास्ट डेट बोला गया है वो आपका आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस यहाँ पर बोला गया है। तो इसलिए BPSC की तरफ से यहाँ पर बोला गया कि आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस के बाद यहाँ पर जो आपका टीआरई टू का सप्लीमेंट्री रिजल्ट होगा वो यहाँ पर BPSC की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। और एक तरीके से देखेंगे तो आप सभी लोग को पता है कि जो तेरह जनवरी 2024 है तो यहाँ पर क्या है कि प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर यानी जो आपके तदर्थ नियुक्ति पत्र हैं, जिन भी शिक्षक अभ्यर्थियों का पर काउंसलिंग वगैरह हो गया तो उनको यहाँ पर तेरह जनवरी 2024 को यहाँ पर मिलेगा। तो हो सकता है कि तेरह जनवरी 2024 से पहले ही यहाँ पर क्या है कि आप लोग का BPSC की तरफ से पूरक परिणाम जो है वो जारी कर दिया जाए, ताकि उसका माहौल थोड़ा सा मतलब अच्छा रहे। क्योंकि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी जैसे यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे जैसे इतनी आपकी रिक्तियाँ बची हैं और और लोग को यहाँ पर नियुक्ति पत्र वगैरह मिलेगा तो काफ़ी ज़्यादा अन्य जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनको बुरा लगता है। तो हो सकता है कि यहाँ पर शिक्षा विभाग और बिहार सरकार और BPSC की तरफ से इस तरीके का माहौल यहाँ पर आपका बनाया जाए ताकि आप लोग भी यहाँ पर जो है खुश हो जाएं। क्योंकि नॉर्मल सी बात यहाँ पर चौदह हज़ार चौदह हज़ार सात सौ बासठ जो है शिक्षक अभ्यर्थी हैं तो इतना आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा तो मतलब काफ़ी ज़्यादा शिक्षकों शिक्षकों की जो है यहाँ पर संख्या है। तो यहाँ पर पूरा कोशिश रहेगा कि हो सकता है कि तेरह जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले यहाँ पर क्या है कि आप लोग का जो पूरक परिणाम है वो आपका यहाँ पर जारी कर दिया जाए। यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग को लेकर बोला गया है और यहाँ पर आपके कोचिंग को लेकर कि जो गवर्नमेंट टीचर है और विद्यालय में कोचिंग पढ़ाते हैं तो आप लोग यहाँ पर कार्रवाई होगा। ये जो आप न्यूज़ पेपर देख रहे हैं तो जो आपका पहला वाला न्यूज़ पेपर है सेम आपका उसी तरीके से है, इसमें आपका कोई बदलाव नहीं किया गया। लेकिन आप यहाँ पर नीचे लास्ट में देखेंगे जिसमें आपका बोला गया कि BPSC पूरक रिजल्ट जारी करने के लिए पंद्रह जनवरी के बाद पत्र जो है आपका भेजा जाएगा। तो शायद इसमें ऐसा भी हो सकता है कि BPSC के पास और आपका पूरक परिणाम के लिए पत्र भेजा जाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि BPSC यहाँ पर क्या है कि जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है टोटल बनाने के बाद कंप्लीट करने के बाद शिक्षा विभाग को वो लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि पंद्रह जनवरी के बाद पत्र वगैरह भेज के यहाँ पर क्या है कि BPSC जो वाले जो है वो यहाँ पर मतलब BPSC की तरफ से रिजल्ट आपका जारी कर दिया जाएगा। तो वहीं आपका रहेगा मतलब मिड जनवरी दो हज़ार चौबीस आप यहाँ पर मान सकते हैं, या फिर एक तरीके से तरीके से मानेंगे कि जो आपका बीस जनवरी दो है, उससे पहले यहाँ पर क्या है कि टीआरई टू का सप्लीमेंट्री रिजल्ट आपका जारी जो है कर दिया जाएगा। ये भी आप न्यूज़पेपर देखेंगे तो इसमें भी आपका कोई उतना खास नहीं है, बस इसमें वहीं आपकी रिक्तियों को लेकर बोला गया कि जो आपका टीआरई फर्स्ट था तो उससे यहाँ पर टीआरई टू में पचास हज़ार दो सौ तिरसठ आपकी रिक्तियाँ जोड़ी गई और इसमें वही रिजल्ट को लेकर कि इतना पदों पर रिजल्ट और आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस से आपका जारी पहले आपका जारी कर दिया जाएगा। और यहाँ पर आपका टीआरई फर्स्ट का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया गया था उसको लेकर यहाँ पर आपका बोला गया और नियुक्ति पत्र को लेकर यहाँ पर बोला गया है कि तेरह जनवरी दो हज़ार चौबीस को पच्चीस हज़ार शिक्षक अभ्यर्थियों को गांधी मैदान पटना में बुलाकर नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। बाकी जो अन्य बचे हुए शिक्षक अभ्यर्थी होते हैं तेरह जनवरी दो हज़ार चौबीस को ही जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी होते हैं वो एक स्थान बता देंगे जो कि जिले में ही आपका स्थान रहता है, वहाँ पर आप लोग को जाना होता है और सभी लोग को औपबंधिक नियुक्ति पत्र आपको जो है वो लेना होता है। यदि आप लोग छूट भी जाते हैं तो जो भी आपका जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय होता है वहाँ पर जाकर आप लोग औपबंधिक नियुक्ति पत्र प्राप्त प्राप्त जो है कर सकते हैं। कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं, ऐसा नहीं कि आप तेरह तारीख को नहीं प्राप्त कर पाएंगे तो आपको नहीं मिलेगा, मिलता है, सभी को मिलेगा। और यहाँ पर आपका थोड़ा सा पूरा कोशिश रहता है कि थोड़ा सा भीड़ भड़का और माहौल बनाया जाए, फिर उसमें आपका प्रचार वगैरह इस तरीके से आपका होता है, तो इसका पूरा भरपूर आपका मतलब एक तरीके से नॉर्मल सी बात है, बिहार की जो सरकार है इतने अच्छे तरीके से इतने कम समय में शिक्षक भर्ती इतने बड़े स्तर पर किए हैं, तो नॉर्मल सी बात है उनका प्रचार करना तो बिल्कुल यहाँ पर बनता है, इसमें कोई भी जो है वो नहीं टाल सकता है, फिर कोई इग्नोर जो है वो नहीं कर सकता है। तो इस तरीके से आपका होता है। तेरह जनवरी दो हज़ार चौबीस को आप लोग का औपबंधिक नियुक्ति पत्र सभी जो शिक्षक अभ्यर्थी जो लोग अपना काउंसलिंग वगैरह करा लिए हैं उनको यहाँ पर मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए, ये तो हम बात कर रहे थे टीआरई टू का सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर, तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोग का डाउट है री अपलोड डॉक्यूमेंट्स को लेकर, क्योंकि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों का जो डॉक्यूमेंट्स है अपलोड किया गया उसमें आप लोग का त्रुटि है। आप तो जान गए होंगे कि आपके डॉक्यूमेंट्स में त्रुटि है या फिर गलतियाँ वगैरह हैं। तो देखिए आपको री अपलोड करने का मौका मिलेगा, ये आप मत सोचिएगा कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट में आप शामिल हो जाएंगे और जो आपका री अपलोड डॉक्यूमेंट्स का वो आपको मौका नहीं मिलेगा और काउंसलिंग कराने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर काउंसलिंग वो लोग नहीं करेंगे और आप यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट में शामिल होने के बाद भी आप यहाँ पर शिक्षक भर्ती से बाहर हो जाएंगे। तो ऐसा बिल्कुल नहीं, आप इस चीज़ को थोड़ा सा भी अपने माइंड में जो है मत बैठाइएगा। टीआरई फर्स्ट का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया गया था उसका भी आपने देखा था कि री अपलोड करने का मौका मिला था। टीआरई टू के जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनको भी यहाँ पर कल यानी सात जनवरी दो हज़ार चौबीस कल अंतिम तिथि है री अपलोड डॉक्यूमेंट्स करने का, मतलब डॉक्यूमेंट्स आप गलत अपलोड किए हैं तो उसके स्थान पर सही गजेटेड ऑफिसर से अटेस्टेड करवा के आप यहाँ पर री अपलोड जो है कर सकते हैं। तो अभी देखिए, अभी जैसे मान लीजिए आपको लगता है कि पूरक परिणाम में हम हम क्या है कि शामिल हो जाएंगे, उसमें हमारा मेरिट बन जाएगा, तो क्या अभी री अपलोड कर देंगे? तो देखिए आप, आप अपना पोर्टल ओपन करेंगे तो आपके पोर्टल पर उस तरीके का ऑप्शन ही नहीं आएगा, क्योंकि ये जो सफल शिक्षक अभ्यर्थी होते हैं सिर्फ उन्हीं के पोर्टल पर री अपलोड करने का ऑप्शन जो है BPSC की तरफ से दिया जाता है। तो आपका भी जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसमें आपका मेरिट बन जाएगा, आपका जो नाम वगैरह रोल नंबर है वो आपका शामिल हो जाएगा। तो आप लोगों को भी यहाँ पर जो है मौका मिलेगा। इस चीज़ को आप लोग, इस चीज़ को लेकर आप लोग बिल्कुल यहाँ पर निश्चिंत जो है वो रहेगा। देखिए मा, देखिए मार्क्स को लेकर तो देखिए यहाँ पर क्या है कि पहली बात यहाँ पर जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी डेट ऑफ बर्थ से आप लोग यहाँ पर पीछे जो है हुए हैं, यानी डेट ऑफ बर्थ से आप लोग का जो रिजल्ट है वो आपका यहाँ पर नहीं बना है। तो यहाँ पर देखिए इस बार आपका क्या है कि डेट ऑफ बर्थ उसके अलावा जो आपका पार्ट थ्री होता है, क्योंकि आप सभी लोग को पता है कि जो आपके टाई ब्रेकर थे उसमें आपके पार्ट थ्री को भी आपका मेंशन किया गया था। फिर पार्ट थ्री के बाद जो आपका लैंग्वेज वाला होता है जो, जो कि आपका पार्ट वन उसको भी आपका जो है यहाँ पर टाई ब्रेकर के रूप में आपका लिया गया है। तो जैसे मान लीजिए आप लोग डेट ऑफ बर्थ से पीछे हैं या फिर जो आपका टाई ब्रेकर है उससे आप पीछे हैं या फिर जो आपका यहाँ पर टाई ब्रेकर जो आपका सेकेंड, जैसे टाई ब्रेकर आपका फर्स्ट आपका क्या था, आपका टाई ब्रेकर फर्स्ट था जो आपका पार्ट तीन होता है वो, और टाई ब्रेकर आपका सेकंड क्या था, पार्ट वन, जो कि पार्ट वन आपका क्वालिफाइंग नेचर का पेपर था, तो इसको तो BPSC की तरफ से आपका शून्य कर दिया गया प्राइमरी को छोड़कर। तो वहीं आपका प्राइमरी का जो आपका टाई ब्रेकर होगा वो आपका यहाँ पर क्या है, जो आपका लैंग्वेज वाला वो है। तो यदि मान लीजिए आप लोग डेट ऑफ बर्थ और जो आपका टाई ब्रेकर है उससे आप लोग यहाँ पर शिक्षक जो आपका मेरिट था TRE टू का स्टार्टिंग वाला, उससे आप लोग यहाँ पर वंचित हो गए हैं, तो आप लोग यहाँ पर अपना कन्फर्म समझिएगा कि जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया जाएगा उसमें आप लोग को यहाँ पर शामिल जो है कर लिया जाएगा। फिर उसके अलावा जैसे मान लीजिए जो आपका एस सी एस टी या फिर बी सी में नहीं, या फिर आप ई बी सी वगैरह इस तरीके से मान सकते हैं, तो यहाँ पर क्या है कि एक आध दो नंबर से भी ज़्यादा यहाँ पर क्या है कि जो आपका कट ऑफ है वो आपका यहाँ पर नीचे जो है वो जाएगा। चौदह हज़ार आप जो रिजल्ट है इसको आप बहुत ज़्यादा मत समझिएगा, क्योंकि चौदह हज़ार जो आपके रिजल्ट है इसमें आपके क्या है कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के मतलब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वाला भी यहाँ पर आपका होता है। तो इसमें क्या होता है कि बहुत सारे जो आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होते हैं उसमें क्या होता है कि जितने कैंडिडेट होते हैं उतने होते ही नहीं है, आप समझ रहे हैं ना, उतना होते ही नहीं है। फिर उसका क्या है कि उनकी बहुत ज़्यादा रिक्तियाँ आपकी बच जाती हैं, फिर वो रिक्तियाँ आपकी उसी तरीके से बची रह जाती हैं। तो इसलिए ये जो आपका डाटा दिखाई दे रहा है वो आपका काफ़ी ज़्यादा डाटा है। तो इसलिए यहाँ पर क्या है कि जैसे आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बेस पे आपका डिसाइड जो है आपका किया जाएगा कि कितना आपका कट ऑफ नीचे जाएगा और कितना आपका मेंटेन रहेगा, या फिर आपके टाई ब्रेकर फर्स्ट और टाई ब्रेकर सेकेंड में ही यहाँ पर क्या है कि आप लोग का बस यहाँ पर मेरिट जो है आपका शामिल कर लिया जाएगा। तो इसलिए जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी डेट ऑफ बर्थ से आप लोग पीछे रह गए हैं, या फिर जो आपका टाई ब्रेकर फर्स्ट था और जो आपके टाई ब्रेकर सेकेंड था उससे आप यहाँ पर यदि वंचित रह गए हैं तो आप यहाँ पर तैयार रहेगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और काउंसलिंग के लिए आप लोग का सप्लीमेंट्री रिजल्ट में जो आपका मेरिट है वो आपका यहाँ पर बन जाएगा। देखिए तैयार रहने का मतलब यह है कि जैसे जो आपके अभी वाटर मार्क वाला डॉक्यूमेंट्स है उसे आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि वो जो आपका वाटर मार्क वाला डॉक्यूमेंट्स है ऐसा नहीं है कि जो सफल शिक्षक अभ्यर्थी सिर्फ उनके ही पोर्टल पर है। जितने भी लोग आप लोग फॉर्म सबमिट किए थे, भले ही आप लोग एग्जाम नहीं दिए थे, उसके बाद भी जो आपका डॉक्यूमेंट्स है अपलोड किया गया डॉक्यूमेंट्स उस पर BPSC का वाटर मार्क लग गया है। तो आप यदि चाहते हैं तो उसे आप निकाल कर प्रिंट वगैरह जो है आप करा सकते हैं। और यहाँ पर ओटीपी समस्या वाला हमने यहाँ पर बताया कि डेट ऑफ बर्थ और टाई ब्रेकर से आप यहाँ पर पीछे रह गए हैं, आपका मेरिट नहीं बना है, तो यहाँ पर क्या है कि आप यदि इस तरीके का ओटीपी वाला आधार कार्ड का जो आपका वेरिफिकेशन होता है इससे आपका किसी भी तरीके का दिक्कत है तो पहले से ही आप अपना सही करा लीजिए, क्योंकि जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया जाएगा तो उसका जो काउंसलिंग होगा उसका काउंसलिंग के लिए आपको उतना समय नहीं दिया जाएगा जितना TRE टू के जो फ्रेश कैंडिडेट थे उनको यहाँ पर दिया गया था। तो इसलिए यदि मान लीजिए आपका जब आप सोचते हैं कि नहीं जब हमारा पूरक परिणाम आ जाएगा उसमें हमारा मेरिट लिस्ट में नाम होगा, उसके बाद ही यहाँ पर जो आपका आधार कार्ड से संबंधित जो आपका लिंक मोबाइल नंबर ओटीपी वगैरह का दिक्कत होगा, तब हम उस टाइम पर जो है लिंक कराने जाएंगे, फिर उस समस्या का समाधान करने जाएंगे। तब तक तो आप तो काफ़ी ज़्यादा समय चला गया, क्योंकि TRE टू में जैसे बहुत सारे सब शिक्षक अभ्यर्थियों का इस तरीके का दिक्कत था तो वो लोग लिंक वगैरह कराए तो उनका काउंसलिंग आठ दस दिन बारह दिन चला, तब तक उनका यहाँ पर क्या है कि उनका ओटीपी वगैरह कंप्लीट मतलब ओटीपी वगैरह आना यहाँ पर स्टार्ट हो गया। लेकिन आप यदि सप्लीमेंट्री रिजल्ट में इस तरीके का दिक्कत करें तब तो आपका काफ़ी ज़्यादा समय यहाँ पर लग जाएगा, क्योंकि दो तीन दिन से ज़्यादा यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट के जो शिक्षक अभ्यर्थी होंगे उनका यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए ज़्यादा आपका समय नहीं दिया जाएगा। तो इसलिए यदि ओटीपी का किसी भी तरीके का समस्या है तो आप अपनी समस्या का समाधान कर लीजिएगा।
यदि रिचार्ज वगैरह नहीं है तो रिचार्ज कर लीजिएगा और ओटीपी नहीं आ रहा है तो ओटीपी क्यों नहीं आ रहा है वो भी जो आपके आधार कार्ड जहाँ पर भी बनते हैं वहाँ से आप अपना उसका निराकरण जो है कर लीजिएगा। यदि मोबाइल नंबर गुम ही हो गया हो या फिर लिंक ही नहीं हो तो आप लिंक करा लीजिएगा, इतना आप यहाँ पर करिएगा। बाकी जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को लेकर आपको लगता है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट में हम यहाँ पर शामिल हो जाएंगे और जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है यदि आप अपने यूनिवर्सिटी या फिर बोर्ड वगैरह मतलब जहाँ पर भी आप पढ़ें या फिर जहाँ पर भी कॉलेज वगैरह हो वहाँ से आप नहीं लाए हैं तो आप कोशिश करिएगा कि ला लें, आप अपने पास रख लें, क्योंकि जैसे ही आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा उसके अगले दिन से ही आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन काउंसलिंग के लिए आप लोग को बुला लिया जाएगा, ताकि आप यहाँ पर हर एक चीज़ पहले से प्रिपेयर रहेंगे। तो जब भी आपको कोई सूचना आता है, फिर जब भी आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का डेट तो आपका नहीं दिया जाएगा, इतना आपका कन्फर्म है, क्योंकि BPSC जैसे रिजल्ट जारी करेगा, किस डेट को BPSC रिजल्ट जारी करेगा, वैसे शिक्षा विभाग को उन लोग को पता चल जाता है कि कब जो है BPSC की तरफ से रिजल्ट जारी किया जाता है। और शिक्षा विभाग वाले BPSC से रिजल्ट जारी करने से पहले वो लोग आपको काउंसलिंग के लिए बुला लेंगे कि आप आइए कल से काउंसलिंग कराइए, और BPSC शाम को रिजल्ट जारी करेगा और सुबह से शिक्षा विभाग वाले काउंसलिंग कराने के लिए आप लोग को बुला लेंगे। तो इसलिए हर एक चीज़ पहले से आप प्रिपेयर रखे रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा और समय से पहले आप काउंसलिंग कराने के लिए जाएंगे तो वो और जो है आपका अच्छा रहता है। बाकी यहाँ पर आगे जो आप लोग का डाउट ये है कि जैसे मान लीजिए आप लोग पहले से मतलब उसमें अब TRE टू में आप लोग सिलेक्ट हो गए हैं, उसमें आपका मेरिट बना, लेकिन जो आपका उच्च पद था उसमें भी आपको लगता है कि जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसमें आप लोग को यहाँ पर शामिल कर लिया जाएगा। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर TRE टू में प्राइमरी में सिलेक्ट हो गए हैं और आपको लगता है कि हम यहाँ पर क्या है कि सिक्स टू एट में आपका जो टाई ब्रेकर है उससे आप पीछे रह रहे हैं या फिर डेट ऑफ बर्थ से आप पीछे रह रहे हैं, तो क्या हमारा रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। उसी तरीके से जैसे मान लीजिए आप सिक्स टू एट में सिलेक्ट हैं, बहुत सारे इस तरीके से हैं शिक्षक अभ्यर्थी कि आप लोग सिक्स टू एट में सेलेक्ट हुए हैं, नॉर्मल सी बात है काउंसलिंग वगैरह कराने के बाद आप ट्रेनिंग में चल गए और आप लोग को लगता है कि जो आपका नाइन टू टेंथ का जो आपने इसमें एग्जाम दिया था तो इसमें आपके टाई ब्रेकर या फिर डेट ऑफ बर्थ से आप यहाँ पर पीछे रह रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है कि आपको लगता है कि इसमें भी आपका रिजल्ट बन जाएगा क्योंकि आप ये, मतलब बहुत कम मार्क्स है या फिर टाई ब्रेकर या फिर डेट ऑफ बर्थ से आप यहाँ पर पीछे हुए हैं। उसी तरीके से बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी नाइन टू टेंथ का मतलब नाइन टू टेंथ में आप लोग का रिजल्ट बन गया, उसमें आप लोग काउंसलिंग कराने के बाद ट्रेनिंग जो है वो कर ट्रेनिंग में आप लोग हैं और आपको लगता है कि जो आपका इलेवन ट्वेल्थ का सप्लीमेंट्री रिजल्ट आएगा तो उसमें आप लोग यहाँ पर जो है वो सिलेक्ट हो जाएंगे। यानी मेरे कहने का मतलब है कि जैसे आप नीचे पद पे अपना, आप अपना काउंसलिंग करा के आप ट्रेनिंग कर रहे हैं और आप लोग इसके ऊंचे पद का भी आप लोग एग्जाम दिए थे और उसमें जो आपका डेट ऑफ बर्थ या फिर जो आपके टाई ब्रेकर उससे आप लोग यहाँ पर पीछे रह रहे हैं, तो आपका यहाँ पर क्या रिजल्ट बनेगा फिर नहीं। तो देखिए यहाँ पर पूरा कोशिश है कि वो यहाँ पर आपका रिजल्ट जो है वो जारी किया जाएगा BPSC की तरफ से, पूरा यहाँ पर कंफर्म रहेगा कि BPSC रिजल्ट जो है आप लोगों का देगा। देखिए इसलिए भी देगा क्योंकि इनका जो नोटिफिकेशन था उस नोटिफिकेशन में आपके क्या है कि उच्च पद के लिए जो है आपका मेंशन किया गया था। जैसे यहाँ पर क्या है कि मेंशन तो आपका उच्च पद के लिए किया गया था कि जैसे आप सिक्स टू एट के लिए भी फॉर्म भरते हैं, नाइन टू टेंथ के लिए भी फॉर्म भरते हैं और इलेवन टू ट्वेल्थ के लिए भी फॉर्म भरते हैं। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में BPSC की तरफ से क्या किया गया था कि आपका तीनों वर्ग में जो है वो रिजल्ट जारी किया गया था, लेकिन इनके नोटिफिकेशन में बोला गया था कि यहाँ पर ऐसे कंडीशन में हम क्या करेंगे कि जो आपका इलेवन टू ट्वेल्थ होगा उसका हम रिजल्ट जारी करेंगे और सिक्स टू एट और नाइन टू टेंथ का रिजल्ट न जारी करके बल्कि यहाँ पर जो अन्य शिक्षक अभ्यर्थी होंगे उनका यहाँ पर रिजल्ट जो है वो जारी कर देंगे। लेकिन यहाँ पर तीनों वर्ग में रिजल्ट जारी किया गया और आप लोग यहाँ पर इलेवन टू ट्वेल्थ में ज्वाइन किए और इलेवन टू ट्वेल्थ में ज्वाइन किए तो सिक्स टू एट और नाइन टू टेंथ की जो आपकी वैकेंसी बची उसी का तो यहाँ पर BPSC की तरफ से सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया जा रहा है। तो एक तरीके से देखेंगे तो आप यहाँ पर नीचे पद पर ज्वाइन कर लिए हैं, तो यहाँ पर यदि आपका ऊंचे पद में चयन होता है तो वो तो यहाँ पर श्योर है कि BPSC जो है आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट जो है वो जारी करेगा, क्योंकि उनका जो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन में ही आपके उच्च पद के बारे में मेंशन जो है आपका किया गया है। तो ये है, और ये जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, इसे आप ये मत समझिएगा कि आपका दूसरा रिजल्ट है, जो आपका BPSC TRE टू का एग्जाम हुआ है उसी का आपका कंप्लीट रिजल्ट है। यानी आप एक तरीके से समझ सकते हैं कि उस रिजल्ट को आपका पार्ट में डिवाइड जो है आपका कर दिया गया। पार्ट वन में आप नीचे पद पर सेलेक्ट हैं और पार्ट टू में यदि आप ऊपर पद पर सेलेक्ट होते हैं तो निश्चित तौर पर आप लोग यहाँ पर जो रिजल्ट है वो यहाँ पर BPSC की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। इसलिए आपने देखा होगा कि जैसे काउंसलिंग में स्टार्टिंग में बोला गया था शिक्षा विभाग की तरफ से कि हम क्या करेंगे कि जो आपका प्राण होगा उसके लिए भी आवेदन करेंगे, लेकिन स्टार्टिंग में जब काउंसलिंग हुआ तो प्राण को लेकर बोला जा रहा था, लेकिन उसके बाद यहाँ पर क्या है कि प्राण वाले मैटर को उतना मतलब एक तरीके से शिथिल कर दिया गया कि ठीक है बाद में आप, आप लोग नियुक्ति वगैरह कर लीजिएगा, फिर उस टाइम पे आपका प्राण वगैरह के लिए आप आवेदन जो है कर सकते हैं। तो एक तरीके से देखेंगे तो वो भी आपका यहाँ पर प्लस पॉइंट है कि आप लोग यहाँ पर प्राण के लिए आवेदन नहीं हुआ है। यदि मान लीजिए आपका प्राण के लिए आवेदन भी हो गया है तो इसका, इसका मतलब ये नहीं कि आपका एक बार प्राण के लिए आवेदन हो गया वन टू फाइव के लिए तो सिक्स टू एट में आपका सिलेक्शन होता है तो प्राण के लिए आपका दिक्कत होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्राण देखिए आपके हर एक जो आपके गवर्नमेंट सेक्टर होते हैं उसके लिए आपके आवेदन किए जाते हैं। बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी दो चार दो तीन महीने या फिर दस पंद्रह दिन पहले किसी और सेक्टर में जो है जॉब किए और फिर उनका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया, तो वहाँ पर भी वो तो प्राण के लिए आवेदन कर दिए होंगे, तो फिर यहाँ पर क्या वो नौकरी नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। वहाँ का जो प्राण होगा उससे अपडेट होगा, यहाँ पर जो आप नौकरी करें यहाँ पर जो है आपका प्राण वगैरह आपके हर एक चीज़ जो है वो चेंज हो जाते हैं। इसलिए आप यदि B P S C T R E two में नीचे पद के लिए आप यहाँ पर सेलेक्ट हैं तो यहाँ पर क्या है कि BPSC की तरफ से यदि आपका यहाँ पर जो आपका उच्च पद होगा उसमें आपका मेरिट बनता है सप्लीमेंट्री रिजल्ट में, तो निश्चित तौर पर BPSC की तरफ से जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट होगा उसमें आप लोग यहाँ पर शामिल जो है आपका किया जाएगा। तो इस तरीके से है अपडेट आपका BPSC TRE टू का जो, जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसको लेकर। बाकी अब यहाँ पर आप लोग भी जो है वो तैयार रहेगा। उसके साथ ही यहाँ पर आप BPSC TRE जो आपका थर्ड होगा उसको भी आप यहाँ पर जो है जो कुछ भी आपका थोड़ा बहुत समय है उसके लिए भी, उसके लिए भी आप यहाँ पर अपना जो समय है आप यहाँ पर देते रहेगा। बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों को लगता है कि आपका TRE थर्ड की वैकेंसी नहीं आएगी, तो देखिए उनको TRE फर्स्ट और TRE टू का भी लगता था कि कभी आपका इस तरीके से वैकेंसी नहीं आएगी, इतने कम समय में आपका कंप्लीट नहीं होगा। लेकिन सभी सभी ये जो आपकी प्रक्रिया है आपके एक आंखों के सामने ही जो है आपकी हर एक चीज़ आपके कंप्लीट हो गई। और आप यहाँ पर देखेंगे तो एक इतनी बड़ी जो है आपकी शिक्षक भर्ती आप लोग की आंखों के सामने से जो है आपकी निकल गई। तो इसलिए आप जो गलती TRE फर्स्ट और सेकंड में कर दिए हैं तो TRE थर्ड में आप यहाँ पर मत करिएगा। भले ही आप यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट में आपको लगता है कि आपका हो जाएगा, जो भी आपका 10 से 12 या फिर 2 4 5 6 दिन आपका समय लगेगा वो तो आपका सही है, आप उसका इंतजार करिए, बहुत अच्छी बात है। उसके साथ साथ जो आपके डॉक्यूमेंट्स है उसका भी बताया जाए, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का फिर रिजल्ट आएगा, तो आप समय रहते अपना काउंसलिंग जो है करा लें। लेकिन उसके साथ साथ ही आप यहाँ पर क्या है कि जो आपका TRE थर्ड का जो भी वैकेंसी है, जो कि 24 अगस्त 2024 को आप लोग का एग्जाम जो है TRE थर्ड का आपका कराया जाएगा। शिक्षा विभाग की तरफ से, अपर मुख्य सचिव की तरफ से पहले ही आपका क्लियर कर दिया गया है, तो उस पर भी आप कुछ ना कुछ अपना समय अभी से जो है वो देना स्टार्ट जो है कर दीजिएगा। तो यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हर एक चीज़ हम इस platform right to education India पे जो है वो शेयर कर देंगे। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो है वो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.